हाय फ्रेंड्स, आज मैं बात करने वाले हैं कुछ इम्पॉर्टेंट टॉपिक के बारे में। तो सबसे पहले Hardware के बारे में बात करता हूँ, यानी Hardware क्या होता है, यानी what is hardware. तो सबसे पहले यहाँ हम देखेंगे लाइन बाई लाइन, यहाँ physical part of the computer are called hardware which you can see और touch. Example CPU, monitor, printer, keyboard, mouse etcetera. Hardware device help us to communicate with the computer. Okay, यहाँ देख सकते हैं the physical part of computer, यानी जो फिजिकल पार्ट ऑफ कंप्यूटर, जो फिजिकल पार्ट ऑफ कंप्यूटर होते हैं, यानी कंप्यूटर के जो फिजिकल पार्ट होते हैं उसको बोलते हैं hardware. Which you can see और टच, इसको आप देख सकते हैं और टच कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं? टच कर सकते हैं और सी कर सकते हैं, मतलब कि देख सकते हैं। इसके अलावा कह सकते हैं the physical component of the computer system is called hardware. Okay, यानी जो कंप्यूटर के जो फिजिकल कंपोनेंट होते हैं या भाग होते हैं, पार्ट होते हैं, जिसको कि हम Hardware कहते हैं। यहाँ एग्जाम्पल के रूप में दिया हुआ CPU, monitor, printer, keyboard, mouse. Okay, यानी हम मॉनिटर को टच कर सकते हैं, हम देख सकते हैं। तो ये जो होंगे ये एग्जाम्पल हैं किसके? Hardware को। ओके, इसके अलावा दिया है hardware device help us to communicate with computer, यानी इस Hardware डिवाइस की सहायता के द्वारा हम कंप्यूटर से कम्युनिकेट कर सकते हैं, बातचीत कर सकते हैं, यानी अपने वर्क को परफॉर्म कर सकते हैं। तो यहाँ कुछ एग्जाम्पल दिए हुए हैं आपके पास, जैसे कि मॉनिटर, यहाँ देख सकते हैं फिगर में, सीपीयू, माउस। तो ये रहा आपके पास Hardware के बारे में कि Hardware क्या होता है। अब चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक, जिसमें सबसे पहले हम बात करेंगे Software क्या होता है। जैसा कि आपको पता है Software को सबसे पहले 1935 में एलन ट्यूरिंग द्वारा Software की जो पहली थियरी जो थी उसको उन्होंने ही प्रस्तावित किया था। किसने? Alan Turing. नाम Alan, Alan Turing, Turing. Okay, इसको ध्यान में रखेंगे। यानी सबसे पहले कॉन्सेप्ट देने वाले जो थे वो एलन ट्यूरिंग थे। हम कह सकते हैं the first theory of software was propose by Alan Turing in 1935। ये एग्जामिनेशन में आपसे पूछे जाते हैं। ओके, तो आइए हम लाइन बाय लाइन देखते हैं कि software refer to the programs which are required to operate the computer.
यानी सॉफ्टवेयर का तात्पर्य क्या होता है? प्रोग्राम होता है which are required to operate the computer, यानी कंप्यूटर को रन कराने के लिए इसकी नीड होती है। ओके, जैसे एग्जांपल में डॉस, विंडोज, ओरेकल, टैली। हम कह सकते हैं the collection of programs is called software, यानी प्रोग्रामों के समूहों को भी हम सॉफ्टवेयर कहते हैं, जो आपके कंप्यूटर को ऑपरेट कराने के लिए, मतलब कि चलाने के लिए इसकी रिक्वायरमेंट होती है, ज़रूरत होती है, जैसे कि डॉस का, विंडोज का, ओरेकल का, टैली का। ओके, तो यहाँ देख सकते हैं ये आपके पास डॉस का एक सॉफ्टवेयर है, ये ये देख सकते हैं विंडोज का है जो ऑपरेटिंग सिस्टम है। ओके, जैसा कि आपको पता है कि विदाउट, बिना ऑपरेटिंग सिस्टम के बिना ओके आपका कंप्यूटर रन नहीं कर सकता। तो ये इतने इम्पोर्टेंट सॉफ्टवेयर के रोल होते हैं। ओके, इसके अलावा आप कह सकते हैं, लाइन आप कह सकते हैं कि you can see that the computer coded form of instruction और program is known as softwares. इस लाइन को आप माइंड में एक बार ध्यान से नोट कर सकते हैं। You can see that the computer coded form of instruction और program programs is known as software. Okay, इसके अलावा हम छोटी सी डेफिनेशन की बात कर लेंगे तो यहाँ सॉफ्टवेयर यानी इन प्रोग्रामों के समूहों के, यानी सेट ऑफ और collection of programs also known as software, जिसकी क्या होता है कंप्यूटर को ऑपरेट कराने के लिए इसकी नीड होती है, रिक्वायर्ड होती है। और ये सारे आपके पास एग्जाम्पल हैं किसकी, सॉफ्टवेयर के। ओके, कुछ ऐसे सॉफ्टवेयर होते हैं जो जब कंप्यूटर का मैन्युफैक्चर्ड किया जाता है तभी रोम में क्या किया जाता है, उसको स्टोर किया जाता है, यानी रोम में ही स्टोर कर दिया जाता है जब कंप्यूटर का मैन्युफैक्चर्ड होता है, जब निर्माण किया जाता है। ओके, तो ये रहा आपके पास सॉफ्टवेयर के बारे में। इसके अलावा हम सॉफ्टवेयर के टाइप्स क्या होते हैं उसके बारे में हम जानते हैं। सबसे पहले जैसे सॉफ्टवेयर आपके पास थ्री टाइप्स के हैं, जैसे कि system software, application software, utility software. Okay, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि हम किसी एक सॉफ्टवेयर के बारे में पहले डिस्कशन करूंगा। अब आते हैं नेक्स्ट टॉपिक पर। यहाँ देख सकते हैं इसके अलावा है सिस्टम सॉफ्टवेयर के भी टाइप्स होते हैं, जिसमें कि आपके पास ऑपरेटिंग सिस्टम होते हैं, यूटिलिटी होती, यूटिलिटी सॉफ्टवेयर होते हैं, इसके बाद अलावा लैंग्वेज प्रोसेसर होती हैं। आपसे पूछा जा सकता है कि लैंग्वेज प्रोसेसर जो होता है वो किस टाइप का सॉफ्टवेयर होता है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है, ओके, कि System software होता है। तो आपका आंसर होगा System software. इसी तरीके से आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि यूटिलिटी जो होता है सॉफ्टवेयर वो किस टाइप का सॉफ्टवेयर है। ओके, तो आपको जाहिर से पता है कि ये जो है System software का एक प्रकार है यूटिलिटी। इसके अलावा भी इसी तरीके से क्वेश्चन पूछा जाता है ओएस जो होता है ऑपरेटिंग सिस्टम होता है वो किस टाइप का सॉफ्टवेयर है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है कि वो System software है। तो आपको यहाँ बता सकते हैं कि क्या है, एक ऑपरेटिंग सिस्टम System software है। अब बात करते हैं हम यहाँ System software की बात करते हैं। It is collection of one or more programs, यानी जो System software होते हैं एक से अधिक प्रोग्राम का कलेक्शन होता है, which are design to control the overall operation and performance of computer system. यानी कह रहे हैं विच जो design to control overall operation, यानी कंप्यूटर सिस्टम की ओवरऑल ऑपरेशन एंड परफॉर्मेंस को कंट्रोल करने के लिए डिज़ाइन किया गया है। यानी किस सॉफ्टवेयर का, यानी System software का डिज़ाइन किस लिए किया गया है, overall operation okay and performance को कंट्रोल करने के लिए System software का यूज किया गया है। ओके, यहाँ देख सकते हैं a system software act as interface between user and the computer. जो System software होता है वो यूजर एंड कंप्यूटर Hardware कह सकते हैं या कंप्यूटर के बीच में इंटरफेस करता है, एक दूसरे के साथ अंतरक्रियाएं करता है। ओके, तो हम संक्षिप्त रूप में जान सकते हैं कि हम कह सकते हैं इसके अलावा जो होगा System software जो होता है एक पैकेज होता है, यानी वन आर मोर प्रोग्रामों का कलेक्शन होता है जो बेसिकली डिज़ाइन किया जाता है ओवरऑल ऑपरेशन को एंड परफॉर्मेंस को कंट्रोल करने के लिए डिज़ाइन किया गया है। ओके, इसके अलावा जो होता है a system software act as interface between the user and the computer. जो System software होता है ये यूजर एंड कंप्यूटर के बीच में इंटरफेस करता है, जिन्हें हम System software कहते हैं। जिसके पास एक एग्जांपल आपके पास यहाँ देख सकते हैं कि विंडोज़ 10 होगा। ओके, एक सॉफ्टवेयर होगा, System software का एग्जांपल है। ओके, अब बात हम करते हैं नेक्स्ट टॉपिक application software. यहाँ देख सकते हैं application software is generally developed by the computer user to fulfil his own need. यानी application software जनरली डेवलप किया गया है computer user to fulfil his ओन नीड, यानी जो होगा कंप्यूटर जो यूजर होगा उसका जो होगा ओन नीड क्या हो, फुलफिल हो, मतलब कि पूरा हो। यानी बेसिकली यानी कह सकते हैं किसी पार्टिकुलर वर्क को परफॉर्म करने के लिए एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का डिज़ाइन किया गया है, किसी स्पेसिफिक टास्क को हम परफॉर्म कर पाएँ। ओके, जैसे for example the banks use their own application, यानी जो बैंक होता है वो क्या करता है, अपना ओन एप्लीकेशन होता है। Okay, own application software built by their own programmers, अपना ओन प्रोग्रामर होते हैं जो कोडिंग करते हैं, जो प्रोग्राम्स को लिखते हैं लिखते हैं to fulfil the need of the bank, यानी जो बैंक की नीड होती है उसको वो फुलफिल करता है। ओके, जो यानी बैंक का जो नीड होगी वो उसको क्या करता है, फुलफिल करता है। ओके, इसके अलावा देख सकते हैं यहाँ Microsoft Office suite including including M S Word, M S Excel, M S Access and PowerPoint are example of application software. यानी कह सकते हैं जो भी आपके पास एम एस ऑफिस के यहाँ पार्ट देख सकते हैं, Excel, M S Access, PowerPoint, ये सारे जो होते हैं एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के ही एग्जाम्पल हैं। ओके, हम कह सकते हैं सिंपल सी बात, जो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जो स्पेसिफिक टास्क को परफॉर्म करने के लिए डिज़ाइन किया गया है, जैसे कि बैंक, बैंक के लिए। ओके, इसके अलावा यहाँ आप देख सकते हैं इसके सारे सॉफ्टवेयर हैं, यानी एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के एग्जाम्पल दिए हुए हैं। ओके, अब आते हैं यहाँ देख सकते हैं यहाँ जो है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के एग्जाम्पल दिए हुए हैं, आप देख सकते हैं। ओके, एम एस वर्ड होंगे, एक्सेल होंगे, पावर पॉइंट हो जाएंगे। ओके, एम एस एक्सेस हैं। ओके, इतने सारे आपके पास यहाँ देख सकते हैं कि ये जो होंगे आपके पास एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के एग्जाम्पल हैं जो आइकॉन के थ्रू आप समझ सकते हैं। अब बात करते हैं यहाँ यूटिलिटी सॉफ्टवेयर की बात करते हैं, यानी जो यूटिलिटी सॉफ्टवेयर जो होगा ये क्या होता है, यहाँ देख सकते हैं ये तो टाइप्स है आपका सिस्टम्स सॉफ्टवेयर के एग्जाम टाइप्स है, लेकिन यहाँ आपके पास इसके बारे में हम डिस्कशन कर लेते हैं। बाकी आपके पास जब सिस्टम सॉफ्टवेयर के टाइप्स के बारे में बताऊंगा तो आपको वहाँ भी आपके पास वीडियोस की मिलेगी। तो यहाँ देख सकते हैं यूटिलिटी सॉफ्टवेयर is software, यानी यूटिलिटी सॉफ्टवेयर एक सॉफ्टवेयर है design to help to analyse, configure, optimize और मेंटेन अ कंप्यूटर। कह सकते हैं जो यूटिलिटी सॉफ्टवेयर है एक सॉफ्टवेयर है। ओके, बेसिकली इसका डिज़ाइन किया जाता है कंप्यूटर को मेंटेन करने के लिए।
एनालाइज करने के लिए, विश्लेषण करने के लिए। कॉन्फ़िगरेशन मीन्स होता है रूपरेखा। ओके, ऑप्टिमाइज करना, इसमें कस्टमाइज जैसे कह सकते हैं। ओके, मेंटेन अ कंप्यूटर, यानी हम कह सकते हैं जो यूटिलिटी सॉफ्टवेयर एक सॉफ्टवेयर है जो बेसिकली डिज़ाइन किया जाता है कंप्यूटर को मेंटेन करने के लिए। जैसा एग्जांपल आपके पास यहाँ देख सकते हैं, ये जितने सारे हैं एंटीवायरस हैं। इसकी जो एग्जांपल हम कह सकते हैं, इसका मोस्ट पॉपुलर एग्जांपल कह सकते हैं एंटीवायरस है। ओके, इसके अलावा बैकअप होता है। बैकअप एंड एंटीवायरस हम कह सकते हैं ये आपका गुड एग्जांपल है किसका, यूटिलिटी सॉफ्टवेयर के। हम कह सकते हैं the backup and antivirus software are good example of utility software. Okay, जैसा कि मैं बताया कि यूटिलिटी सॉफ्टवेयर एक सॉफ्टवेयर है जो बेसिकली डिज़ाइन किया जाता है कि कंप्यूटर को मेंटेन करने के लिए। तो आपको पता है कि जब हम एंटीवायरस का यूज करेंगे तो हम अपने कंप्यूटर को मेंटेन कर पाएंगे। ओके, तो ये रहा आपके पास यूटिलिटी सॉफ्टवेयर के बारे में। इसके अलावा हमारी वीडियो अगर अच्छी लगी तो आप लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आपको आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। Thank you.